हेलो एवरीवन तो आज हम बात करेंगे Rastriya Pratik के बारे में। सर्वप्रथम हम झंडे के बारे में बात करेंगे। भारतीय जो झंडा हमारा तिरंगा है, इसके विषय में बात करेंगे। तो डॉक्टर राधाकृष्णन जी के द्वारा हमारे संविधान सभा में हमारे झंडे के जो कलर्स हैं, रंग हैं, रंगों को, उसको, उसके महत्व को समझाया गया। उसके महत्व को समझाते हुए डॉक्टर राधाकृष्णन जी कहते हैं कि हमारा जो भगवा रंग या केसरिया रंग जो है, वो त्याग या निस्वार्थ भावना का प्रतीक है। हमारे झंडे के मध्य में जो सफ़ेद रंग है, ये हमारी सच्चाई के पथ पर चलने तथा अच्छे आचरण की प्रेरणा देता है। हरा रंग हमारे मिट्टी और वनस्पतियों के साथ जो संबंध है, उसको उजागर करता है, जिन पर सभी प्राणियों की जीवन आश्रित है। सफ़ेद रंग के मध्य में जो अशोक चक्र है, वो हमें धर्म के राज का प्रतीक बताता है, वो हमें प्रगति के पथ पर चलने के लिए आकर्ष, वो आकर्षित करता है, हमारी जड़ता और प्राणहीनता का प्रतीक है और चक्र हमें शांतिपूर्ण परिवर्तन की गतिशीलता का प्रतीक है। भारतीय राष्ट्रीय ध्वज को तिरंगा या तीन पट्टी, तीन रंगों की पट्टी में विभाजित आयताकार है और ध्वज का इकाई जो है लंबाई और चौड़ाई के अनुपात में देखें तो तीन इस टू टू है, अर्थात तीन अनुपात दो है। सबसे ऊपरी पट्टी गहरे केसरिया रंग जो कि साहस का प्रदर्शन करता है, बीच में श्वेत रंग हमारी शांति और सच्चाई का प्रदर्शन करता है और सबसे नीचे हरा रंग हमारी उर्वरता और समृद्धि का प्रतीक है। ध्वज के बीच में पट्टी के अंतर्गत जो नीला रंग है उसके अंतर्गत 24 तीलियाँ हैं, जिसका प्रारूप हमने सारनाथ में अशोक के सिंह अभिलेख, सिंह स्तंभ से बने चक्र से लिया है। यह एक न्याय का प्रतीक है। पिंगली वेंकैया के द्वारा हमारे भारतीय राष्ट्रीय ध्वज को तैयार किया गया था। विश्व विधानसभा में 22 जुलाई 1947 को हमने राष्ट्रीय ध्वज को वर्तमान स्वरूप में स्वीकृति प्रदान की थी। भारत का राज चिन्ह सारनाथ स्थित अशोक स्तंभ के सिंह स्तंभ की अनुकृति से लिया गया है। भारत सरकार द्वारा इसे 26 जनवरी 1950 को अपनाया गया था। इस पर नीचे देवनागरी लिपि में सत्यमेव जयते लिखा हुआ है। सत्यमेव जयते अर्थात सच्चाई की सदैव ही जीत होती है, जिसको हमने मुंडको उपनिषद से अपने सम, आ, अपने संविध इसको समाहित किया हुआ है। और भारत का राष्ट्रगान जो कि जनगण मन अधिनायक है, वो 24 जनवरी 1950 को संविधान सभा द्वारा आधिकारिक रूप से अंगीकृत किया गया था। आप एक बात ध्यान दे रहे होंगे कि हमने झंडा चाहे राष्ट्रगान हम अपने गणतंत्र दिवस से पूर्व ही हमने इसको अडॉप्ट कर दिया है। हमने झंडे को, अपने राष्ट्रीय ध्वज को 24 सॉरी 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को अडॉप्ट कर लिया, जबकि हमने गणतंत्र दिवस से दो दो दिन पूर्व ही अपने राष्ट्रगान अर्थात जनगण मन को 24 जनवरी 1950 को अपने अपने शासन व्यवस्था के अंतर्गत अंगीकृत किया गया था और यह बावन सेकेंड के अंतर्गत गायन किया जाता है। 27 दिसंबर 1911 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन के अंतर्गत हमने पहली बार अपने इस गायन को जो राष्ट्रगान है उसको गाया था। रविन्द्रनाथ टैगोर जी के द्वारा गीतांजलि में इसकी रचना की गई है, जबकि वंदे मातरम हमारे वर्ष 1950 में भारत के राष्ट्रीय गीत के रूप में हमने इसे अंगीकृत किया। राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा लिखित उपन्यास आनंद मठ में से लिया गया है। इसे उन्होंने अठारह सौ छियानवे में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहली बार गायन किया गया था। भारत का जो राष्ट्रीय कैलेंडर है, जिसे शक संवत कहते हैं, इस पर आधारित है। 22 मार्च उन्नीस सौ सत्तावन को हमने इसे अपनाया था। इसके अनुसार हमारा प्राथमिक महीना चैत्र माह से शुरुआत होता है और अंतिम महीना फागुन है। ग्रेगोरियन कैलेंडर के साथ हमने इसे अपनाया है। सामान्यतः चैत्र माह का शुरुआत 22 मार्च को, जबकि लीप वर्ष के समय में यह 21 मार्च से प्रारंभ होता है। हमारा राष्ट्रीय पुष्प कमल है, जिसका वनस्पतिक नाम नीलम्बो न्यूसीफेरा है, जबकि भारत का राष्ट्रीय फल आम है, जिसे मैंजीफेरा इंडिका वनस्पति नाम से जाना जाता है। भारत का राष्ट्रीय वृक्ष बरगद है, जिसे फीकस बेंगालेंसिस कहते हैं वनस्पतिक रूप से, और भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ है, जिसका वैज्ञानिक नाम पैंथेरा टाइग्रिस है। गंगा का डॉल्फिन, जिसका वैज्ञानिक नाम प्लेंटिनिस्था गैंगेटिका है, को भारत के राष्ट्रीय जलीय जीव के रूप में स्वीकार किया गया, जबकि भारतीय मोर को वैज्ञानिक रूप से पावो क्रिटेसस के रूप में जाना जाता है, जो कि हमारे राष्ट्रीय पक्षी के रूप में स्वीकार किया गया है। वर्ष 2008 में भारत द्वारा गंगा नदी को राष्ट्रीय नदी घोषित किया गया, जबकि भारत सरकार द्वारा स्वाधीनता दिवस 15 अगस्त और गणतंत्र दिवस 26 जनवरी को गांधी जयंती को राष्ट्रीय दिवस के रूप में घोषित किया गया था। तो इन कुछ बिंदुओं के माध्यम से हमने राष्ट्रीय प्रतीकों के बारे में पढ़ा। Thank you.